सातियों नमस्कार, हमारे डोग के साथ अकसर इस्टोमख प्रोब्लम हो जाती है यानि पेट में गडबडी की शिकायत हो जाती है जिसके कई कारण है जिनको हमने अलग वीडियों में डिसक्स किया था जो वीडियों डिस्क्रिप्शन में है आप देख ले न आज में पेट की गडबडी जब हो जाती है तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या क्या हमें अपने डोगी को खिलाना चाहिए ताकि वो जल्द से जल्द रिकवर कर सके जिसमें से पहला जो बिंदु है वो है सातियों फ्रेस वाटर का यानि जब भी आपको लगे कि आपके डोग के श्टोमक में यानि पेट में घडबडी है तो पहला काम आप ये करें कि उससे खूब पानी पिलाए किसी भी सुरत में डिहाइड्रेसर नहीं होना चाहिए अगर आप पानी के साथ O.R.S. या इलेक्टरोल जो आता है वो अगर मिला सके तो बहुत ही अच्छा रहेगा उससे मिलावा फ्रेस पानी आप पिलाए उससे श्टोमक फ्रोब्लम जो है वो बहुत जल्दी ठीक होगी इसके अलावा आप उसे कोई भी अटपटी चीज ना आप पानी इससे आप बॉल रास दे यानि उबलेवे जो चावल है वो दे उसमें से पानी अलगशन पर ले और चावल दे इसके अलावा आप डाल का पानी दे सकते हैं डाल के पानी के अलवा आप अगर देना चाहें तो उसे बॉयल्ट चिकन दे सकते हैं और कुछ नहीं चिकन में भी आप ध्यान रखें कि चिकन जो है वो बॉनलेस होना सही है और स्किनलेस होना सही है यह बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आपके यहां उपलब्द हो योगर्ट तो योगर्ट इस कंडिसन में बहुत ही अच्छा रहता है इसके अलवा अगर आप सबजियों में कुछ देना चाहें तो आप पंकिन बॉल्ट करके दे सकते हैं इसके अलवा आप स्वीट पिटोटो दे सकते हैं और आप बनाना यानि केले दे सकते हैं ऐसे इस्तती अगर इस्टोमक फ्रोब्लम आपके डोगी के साथ हो रही है तो इन सभी बातों का आप ध्यान रखेंगे इसके अलवा उसे जब भी आप नॉर्मल डाइट देना चाहें दीरे दीरे जब आपको लगे कि रिकोवर हो गया है तो उस इस इस्तती में आप जो पहले डाइट देते थे उसके साथ दीरे दीरे हमें चिकन जो आपके है वो दीरे दीरे कम करना है और जो रेगुलर डाइट है उसको दीरे दीरे बढ़ाते रहना है या जो राइस और आप दाल का पानी दे रहे है उसे दीरे दीरे कम करना है और रेग और 75% चिकन लेले दोनों को मिला करके आप दें जिससे पेट की जो गड़बडी है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा